Hello students, welcome to Magnet Brains. मैं रूपाली वर्मा आज आपके लिए लाई हूं आपकी antra बुक का नया चैप्टर। चैप्टर का नाम है khanabadosh और लिखित है ओम प्रकाश वाल्मीकि जी द्वारा। सबसे पहले इस, इस वर्ड का मतलब समझते हैं, khanabadosh. khanabadosh यानी कि खाने की तलाश में एक जगह से दूसरी जगह अपना, जैसे कहीं पहले के समय में क्या हुआ करता था, ये अभी भी होते हैं, कहीं पे जहाँ अच्छा खाद्यान्न सब चीज़ें होती थी वो लोग वहाँ पर बैठ के डार, अपना डेरा डालते थे। जब तक वहाँ चीज़ें उनको अच्छी तरह से पर्याप्त होती थी लोगों को, वो वहाँ रहते थे। फिर जब ख़त्म हो जाती थी तो वहाँ से चल के फिर दूसरी जगह जाते थे जहाँ पर उनको फिर से खाने पीने के लिए अच्छी चीज़ें मिलती थी, अपने जीवन यापन के लिए चीज़ें मिलती थी, जगह सही होती थी, तो वो वहाँ पे अपना डेरा डाल लेते थे। महीना, डेढ़ महीना, दो महीना, जिस हिसाब से उनका होता था वो रखते थे। ऐसे ही लोगों के नाम पे पड़ा khanabadosh. तो अब इस पार्ट में इसका क्या मतलब है? इस पार्ट में एक जो है ना मजदूरों मजदूरों के ऊपर जो शोषण होता है उसकी जो है एक रूप प्रस्तुत किया गया है हमारे सामने, सुखिया और उसकी पत्नी मानो के रूप में। किस तरीके से वो लोग मेहनत करते हैं, काम कमाते खाते हैं, लेकिन जब उनका शोषण शुरू होता है तो उस शोषण को बर्दाश्त नहीं करते, फिर वहां का काम छोड़कर वो दूसरी जगह चले जाते हैं कार्य करने। इसीलिए यहाँ पर khanabadosh दिया गया। इस पार्ट का नाम khanabadosh रखा गया है, लेकिन इसमें मजदूरों और जो क्या कहते हैं वर्ग, मेहनतकश वर्ग होता है, उस पर हो रहे शोषण की बस एक छोटी सी बानगी हमारे सामने प्रस्तुत की गई है कि वो लोग किस तरीके से शोषण का शिकार होते हैं। चलिए पढ़ते हैं ये चैप्टर। इस सामाजिक समस्या प्रधान कहानी के माध्यम से लेखक ने मेहनत मजदूरी करके किसी तरह गुजर बसर कर रहे मजदूर वर्ग के शोषण, यातना तथा समाज की जातिवादी मानसिकता का चित्रण किया है। मजदूर वर्ग मेहनत कर इज्जत से जीना चाहता है, पर उच्च वर्ग, ताकतवर वर्ग ऐसा नहीं होने देता। मतलब वो मेहनत करना चाहते हैं और इज्जत के साथ रहना चाहते हैं, मजदूर जो मेहनत कश वर्ग होता है। लेकिन जो ताकतवर वर्ग होता है वो उन्हें ऐसा नहीं करने देना चाहता, उनका शोषण तो करता है, साथ में उनकी इज्जत का भी हनन करता है। चलिए आप पाठ को शुरू करते हैं। सुकिया और उसकी पत्नी कमाने खाने की इच्छा से गांव देहात छोड़कर शहर आए थे। ये असगर ठेकेदार के भट्टे पर ईंट पाथने का काम करते थे। तो अब क्या सुकिया और उसकी पत्नी है, काम कमाना अच्छा चाहते हैं इसलिए वो शहर आए। और कहाँ काम कर रहे हैं? असगर ठेकेदार है, उसका ईंट का भट्टा है जहाँ ईंटें बनती हैं, वहां पर ईंटें पाथने का काम कर रहे हैं। मतलब ईंटों को सांचे में डाल के अलग अलग रखा जाता है, बाद में उसे जो है भट्टे में रखा जाता है। तो वो वहां ईंटें पाथने का काम यानी ईंटें बनाने का काम करते थे।
भट्टे पर मोरी का काम सबसे खतरनाक था। ईंटें पकाने के लिए कोयला, बुरादा, लकड़ी और गन्ने की बाली को मोरियों के अंदर डाला हो, डालना होता था। तो अब क्या ईंटें पातने का काम इन लोग उस पातने के बाद फिर क्या होता था, उन्हें जब हल्की सूख जब वो सूख जाती थी तो उन्हें भट्टे में पकाने के लिए डाला जाता था। तो वो भट्टा जो जलता था वो जलाना सबसे खतरनाक काम होता था, तो इसलिए इन लोग पातने के कार्य में थे। छोटी सी असावधानी मौत का कारण बन सकती थी और उस मोरी में अगर जरा सी असावधानी करी तो तुरंत ही मौत के कगार पे आके खड़े हो जाएंगे। भट्टा मजदूरों को दड़बे नुमा छोटी छोटी झोपड़ियों में रहना पड़ता था। अब ठेकेदार जहां काम करा रहा है वहीं पर छोटे छोटे घर बना देता था उनको रहने के लिए, और छोटे छोटे दड़बे यानी कि बहुत ही छोटे घर होते थे और उनमें उनको रहना पड़ता था। संध्या के समय दिन भर के थके हारे मजदूर रात को दड़बों में घुस जाते थे। सांप और बिच्छू का डर लगा रहता था तथा वातावरण में जंगल सा सन्नाटा छा जाया करता था। अब भट्टे कहाँ होते हैं? सन्नाटे में होते हैं। अब वो सन्नाटा जंगल में सांप बिच्छू भी आ जाए उन घरों में, ऐसे घर होते थे, और दूसरा बाहर एकदम सन्नाटा, जैसे जंगल में सन्नाटा होता था वैसा सन्नाटा होता था। मानो भट्टे के माहौल से तालमेल नहीं बिठा पाई थी, इसीलिए खाना बनाते समय चूल्हे से आती चिटपिट की आवाजें उसे अपने मन की दुश्चिंताओं और आकांक्षाओं की आवाजें सुनाई देती थी। मानो कौन? सुखिया की पत्नी। जब खाना बनाती थी तो चूल्हा जलाती थी, चूल्हे में लकड़ी डालती थी, जो भी ईंधन डाले तो उसमें से आवाज आती रहती है, चिटपिट चिटपिट आवाज आती। तो उसे लगता था कि ये मेरी दुश्चिंताएं यानी कि जो बुरी चिंताएं होती हैं वो, और मेरी परेशानी आकांक्षाएं जो हम करना चाहते हैं उन सब की आवाजें हैं कि ये इससे चाह रही है कि तुम्हें तुमको ये दुश्चिंता है और ये आकांक्षा है कि मैं ये करना चाहती हूँ, उन सब की आवाजें उस चूल्हे से आती हुई लगती थी। मानो के मन में शारीरिक शोषण का डर, बात ना मानने पर प्रतिकूल व्यवहार से घबराहट थी। तो मानो को एक तरफ डर लगता था कि शारीरिक शोषण भी होता था वहां पर, ठेकेदार लोग करते थे, तो उसका वो डर बना रहता था कभी मेरे साथ ही ना हो। साथ ही शोषण यानी किसी और तरीके से मार पीट गाली गलौज ये सब चीजें ना हो, इसका भी डर उसको बना रहता था कि कहीं भविष्य में इस तरह की कठिनाइयां मेरे सामने ना आए। एक दिन भट्टा मालिक मुख्तार सिंह कहीं बाहर चला गया। तो भट्टा का जो मालिक था, अभी अब ठेकेदार था असगर, उसकी बात नहीं करें, जो भट्टा जिसका भट्टा था वो मालिक मुख्तार सिंह, वो कहीं बाहर चला गया। उसके बदले उसका बेटा आया, उसका बेटा सूबे सिंह भट्टे पर आने लगा। सूबे सिंह ने भट्टे पर आने से भट्टे का माहौल बदल गया। अब भट्टे पे जब वो कार्य करने लगा तो वहां का माहौल बद से बदतर होने लगा। मतलब पहले तो ठीक ही ठाक था, अब बहुत ही बुरा होने लगा था। ठेकेदार असगर उससे डरा डरा रहने लगा था। सूबेदा सूबे सिंह अपनी सेवा टहल कराने के बहाने एक मजदूर महेश की पत्नी किसनी का यौन शोषण करने लगा। तो सूबे सिंह ने जो है ना, वहां का एक मजदूर था, उसकी पत्नी किसनी को लिया और उसके साथ यौन शोषण करने लगा।
उसने किसनी को साबुन, कपड़े, ट्रांजिस्टर लाके दिया। वह किसनी को शहर घुमाने भी ले जाता था। तो हर तरीके से खुश करना, उसको जो जो चीजें पसंद थी उसे देता था और शहर घुमाने के लिए भी लेके जाता था। किसनी खुश थी, वह सूबे सिंह के साथ अधिक समय व्यतीत करने लगी थी। अब वो अपने पति के साथ नहीं, सूबे सिंह के साथ ज्यादा समय व्यतीत करने लगी थी। उसके रंग ढंग में परिवर्तन आ चुका था। पहले जहां वो एक मजदूरी करने वाली औरत थी, आज वो जो है भट्टे मालिक के साथ उठती बैठती थी, तो उसके जो रंग ढंग थे वो पूरी तरीके से बदल चुके थे। उसका पति महेश शराब पीने लगा था। उसे देखकर मजदूरों में फुसफुसाहट शुरू हो जाती थी। जब उसकी पत्नी ऐसा कर रही थी तो उसको बहुत तकलीफ थी, तो उसने शराब पीना शुरू कर दिया। जब कभी किसनी या महेश को कोई भी देखता तो उसके बारे में बातें होने लगती, चुप धीरे धीरे फुसफुस करके बात करने लगते। तो ये बात महेश को बहुत चुभती थी, इसीलिए उसका दिन पे दिन जो है शराब पीना बढ़ता ही जा रहा था। मानो और सुखिया खुश थे। अब इधर क्या मानो और सुखिया की बात हुई, वो दोनों खुश थे, अच्छे से कमा रहे थे, सब अच्छे से जीवन व्यतीत हो रहा था, क्योंकि भट्टे पे काम करते हुए उन्होंने कुछ पैसे बचाए थे। भट्टे पर पक्की लाल लाल ईंटों को देखकर मानो खुश थी। वह ज्यादा काम करके ज्यादा रुपए जोड़कर अपना एक पक्का मकान बनाने का सपना देखने लगी थी। अब इन दोनों ने खूब मेहनत करके थोड़े से पैसे कमा लिए, बचा लिए थे। अब वो जो लाल लाल ईंटें बनाती थी उनको देख के उसको भी मन में भी सपना आया कि एक दिन हम भी अपना पक्का घर बनाएंगे। उसको भी ये चीज का बहुत ही सपना देखने लगी कि हम भी थोड़ा पैसा और मेहनत कर लें और कमा लें और खूब अच्छे से हम जो है थोड़ा पैसा जमा लेंगे तो हम मैं भी अपना एक पक्का घर बनाऊंगी। एक दिन किसनी के अस्वस्थ होने पर सूबे सिंह ने ठेकेदार असगर के द्वारा मानो को अपने दफ्तर में बुलाया। अब किसनी बीमार थी तो कोई उसे चाहिए था, तो उसने मानो को बुलवा लिया असगर के जरिए। बुलावे की खबर सुनते ही मानो और सुखिया घबरा गए। अब जैसे ही असगर ने ये बात बताई, मानो और सुखिया घबरा गए, क्योंकि वो जानते थे कि मानो अगर वहां जाएगी तो उसके साथ क्या होगा और अगर वो मना करेगी तो भी उसके साथ में क्या होगा, तो इसलिए वो दोनों ही घबरा गए। सूबे सिंह की नीयत भाप गए। मानो इज्जत की जिंदगी जीना चाहती थी, वो नहीं चाहती थी कि किसी जैसी जिंदगी जिए अपनी इज्जत को बेच के, तो वो ये जीवन नहीं चाहती थी। वो चाहती थी कि वो एक इज्जत भरी जिंदगी जिए। वह किसनी बनना नहीं चाहती थी। उसकी घबराहट देखकर जसदेव मानो के स्थान पर स्वयं सूबे सिंह से मिलने चला गया। तो एक और मजदूर था, वो मजदूर था जसदेव। जब इन, उसको ये चीज पता चली कि मानो को बुलाया गया है, तो वो मानो की जगह खुद चला गया सूबे सिंह से मिलने के लिए। सूबे सिंह ने जसदेव को अपशब्द कहे और लात घूंसों से पिटाई करी। जब उसने देखा कि मानो नहीं आई है, उसकी जगह ये आया है, तो उसको बहुत गुस्सा आया। उसने खूब गाली गलौज करी जसदेव के साथ और खूब पैरों से घूंसों से खूब उसको मारा, खूब उसकी पिटाई करी।
सुखिया और मानो उसे झोपड़ी में ले आए। सुखिया और मानव उसे कहाँ पर लेकर आए? अपनी झोपड़ी। जब इतना मार दिया तो उसको अपनी झोपड़ी में ले आए भाई, उसका मरहम पट्टी करने के लिए। जसदेव ने अपने अपनेपन के कारण मानो उसके लिए रोटी बना ले आई। जसदेव ने अब उसके लिए इतना मार खाई थी, सब कुछ बातें सुनी थी, तो मानो के मन में उसके लिए दया भाव आई, तो मानो उसके लिए रोटी बनाकर लेकर आई। लेकिन ब्राह्मण होने के कारण उसने मानो की बनाई रोटी नहीं खाई। जसदेव ब्राह्मण था, वो दलित थी, तो उसने जो है ना उसकी बनाई रोटी को खाने से मना कर दिया कि मैं नहीं खा सकता। असगर ठेकेदार जसदेव और सुखिया और मानो के चक्कर में ना पड़ने की सलाह देता है। तो असगर जसदेव को क्या बोलता है कि तुम मानो और सुखिया के चक्कर में नहीं पड़ो, नहीं तो तुम्हारे लिए मुसीबतें खड़ी हो जाएंगी। जसदेव का व्यवहार मानो और सुखिया के प्रति बदलता चला जाता है। जसदेव की पिटाई से भट्टा मजदूरों में भय और फैल जाता है। तो अब जब असगर जसदेव को समझाता है कि तुम सुखिया और मानो के चक्कर में नहीं पड़ो, तो जसदेव का जो व्यवहार सुखिया और मानव के लिए पहले था वो धीरे धीरे बदलने लगता है। अब वो उन लोगों की उतनी तरफदारी नहीं करता दोनों की, क्योंकि क्योंकि अगर वो सुखिया और मानो की ज्यादा तरफदारी करता तो सूबे सिंह उसके खिलाफ हो जाता। तो इसलिए उसके बहकावे में, असगर सिंह के बहकावे में जो है वो जसदेव आ जाता है और सुखिया मानो की जो है मदद नहीं करता है। जब जसदेव की इतनी पिटाई होती है तो पूरे भट्टे में सभी को भय लग जाता है कि किसी के साथ भी कभी भी इतनी मार पिटाई हो सकती है, तो सभी वहां पर डरे डरे से रहने लगते हैं। सूबे सिंह की हिदायत पर असगर ठेकेदार सुखिया और मानो को तरह तरह से परेशान करने लगता है। उसने सुखिया के ईंट पातने का सांचा ले लिया और मोरी का काम दे दिया। एक सुबह मानो ने अपनी ईंट पातने की जगह पर सारी ईंट टूटी हुई देखी। वह दहाड़े मारकर रोने लगी। आवाज सुनकर सुखिया वहां आया और टूटी ईंटें देखकर हक्का बक्का रह गया। असगर ठेकेदार ने टूटी ईंटों की मजदूरी देने से साफ इनकार कर दिया। अब क्या हुआ, सूबे सिंह के पास मानो तो गई नहीं थी, अब इसका बदला तो उसे लेना था, तो उसने असगर से बोला कि इन दोनों को खूब अच्छे से परेशान करो। अब परेशान करने का तरीका शुरू हो गया। जहां पर सुखिया काम करता था, पाथने का काम, उनको ईंटों को पाथने का काम, उसकी जगह उसे मोरी का काम दे दिया गया। मतलब जहां पर आग जला के ईंटों को पकाया जाता था, सबसे खतरनाक जगह पे, वो वहां करने लगा। एक दिन मानो जब जहां पहुंची, जहां ईंटें बनाती थी, पातती थी, मिट्टी से वो ईंटें बना बना के रखती थी, देखती तो वहां सारी ईंटें टूटी पड़ी हैं। अब जब ईंटें टूट गई हैं तो उसको पैसे नहीं मिलेंगे, पैसे नहीं मिलेंगे तो उसका पक्का घर नहीं बन पाएगा। ये सोच के वो खूब रोने लगती है, खूब रोती है। और ये रोना सुनकर जो है सुखिया वहां आ जाता है। सुखिया भी देख के हक्का बक्का रह जाता है, परेशान हो जाता है कि इतनी मेहनत से जो ईंटें बनाई गई थी उन सभी को जो है किसी ने तोड़ दिया। अब उन टूटी ईंटों का ठेकेदार तो कोई पैसा देता नहीं, उसने मना कर दिया कि इन टूटी ईंटों का पैसा मैं नहीं दूंगी, तो उनकी मेहनत पूरी बेकार चली जाती है। उनको अपना सपना टूटता दिखाई देता है, तो वो दोनों बहुत ही रोने लगते हैं।
सुखिया सारी सम, बात समझ गया और मानो का हाथ पकड़कर बोला, ये लोग हमारा घर नहीं बनने देंगे। ये लोग भट्टे को छोड़कर khanabadosh की तरह किसी अनजान स्थान की ओर चल पड़े। सुखिया समझ जाता है कि अब ये लोग मुझे परेशान करेंगे क्योंकि तुम उसके पास नहीं गई थी, इसलिए अब हमारा यहाँ पर रहना ठीक नहीं है। हम चाहे जितनी मेहनत कर लें वो हमें यहाँ से कुछ ना कुछ करके हमें परेशान करते रहेंगे। और हमारा जो हमने सपना देखा है हमारा पक्का घर बनने का, जब हम मेहनत नहीं करेंगे, पैसे नहीं कमाएंगे, तो हम वो घर कभी बना ही नहीं पाएंगे, यानी कि हमारा सपना पूरा नहीं हो पाएगा। ये भट्टे लोग, भट्टे के लोग जो हैं हमें हमारा घर नहीं, घर बनाने का सपना पूरा नहीं करने देंगे, ये सोचते हैं जब, तो वो मानो का हाथ पकड़ता है सुखिया और यहाँ से लेके चला जाता है कहीं दूसरी जगह काम की तलाश में, और एक khanabadosh जो जीवन वो लोग जी रहे थे वो शुरू हो जाता है इनका फिर से। पहला प्रश्न है, जसदेव की पिटाई के बाद मजदूरों का समूचा दिन कैसा बीता? जब जसदेव की पिटाई हो गई थी, कब हुई थी? जब उसने मानो को अपने पास बुलाया था। किसने? सूबे सिंह ने मानो को अपने पास बुलाया था। तो मानो को ना भेज ना भेजते हुए जसदेव खुद चला गया था। वहां एक मजदूर था, वो चला गया था। तो सूबे सिंह बहुत गुस्से में आ गया था, तो उसने जसदेव की बहुत पिटाई कर दी थी। और उसकी पिटाई होने के बाद वहाँ जितने भी मजदूर थे, जितने भी सब काम करने वाले थे, वो बहुत बुरी तरीके से डरे हुए थे कि उनको ये डर था कि कहीं सूबे सिंह का गुस्सा हम में से भी किसी के ऊपर ना निकल आए। तो क्या है, जसदेव की पिटाई के बाद मजदूरों का समूचा दिन दहशत तथा अदृश्य भय में बीता। सभी इस डर में जी रहे थे कि सूबे सिंह किसी भी वक्त लौट कर आएगा और मारपीट करेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मानो अभी तक भट्टे की जिंदगी से तालमेल क्यों नहीं बिठा पा रही थी? क्यों? क्योंकि वहां पर एकदम एकांत जंगल में था, छोटे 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 से उसका कमरा दिया था, दड़बे नुमा उसको घर दिया था। तो वो जहां से आई थी, गांव से जहां से आई थी, वहां के परिदृश्य में, यहाँ के परिदृश्य में वो बिल्कुल भी तालमेल नहीं बिठा पा रही थी। तो क्या दिया था, मानो का घर शहर से दूर खेतों में था, जहां यातायात का कोई साधन ना था। बदहाली के कारण उसे गांव छोड़कर भट्टे पर काम करने के लिए आना पड़ा था। उसके पति सुखिया के कारण उसे भट्टे में काम करना पड़ रहा था। भट्टे का माहौल उसे पसंद नहीं था। शाम ढलते ही वहां का वातावरण काट खाने को आ रहा हो ऐसा लगता था। वह इस माहौल से घबराने लगी थी। यही कारण था कि यहाँ के जीवन से संबंध स्थापित कर पाना नहीं कर पा रही थी। तो गांव में जैसे वहां आसपास एक काफी लोगों के बीच में रहना और यहाँ पे एकदम एकांत में रहना, छोटे छोटे से घर थे, एकदम सन्नाटा, कोई आने जाने का साधन नहीं, एकदम वो चिटपिट, अगर चूल्हे पे खाना बन रहा है तो उसकी भी आवाज़ कई दू, काफ़ी दूर तक जाती थी, क्योंकि एकदम एकांत थी वो जगह। तो इसलिए उसको वो माहौल, गांव वाला माहौल उसे ज़्यादा याद आता था, बनस्पत यहाँ के माहौल में वो इतना काम नहीं कर पाती थी।
असगर ठेकेदार के साथ जसदेव को आता देखकर सूबे सिंह क्यों बिफर पड़ा और जसदेव को मारने का क्या कारण था? अब क्या था, सूबे सिंह के साथ पहले किसनी रहती थी, किसनी की तबीयत खराब हो गई तो उसने दूसरी स्त्री यानी दूसरी मजदूर को बुलाने का आग्रह किया। तो दूसरा दूसरी मजदूर जो बुलाना था वो था मानो, सुखिया की पत्नी मानो। अब जब असगर उसको लेने गया तो असगर के साथ मानो को आने से मना कर दिया गया और जसदेव चला आया। अब जब उसको तो सूबे सिंह तो सोच रहा था मानो आएगी, जब उस उसको देखा जसदेव को तो उसे बहुत गुस्सा आ गया और इसीलिए उसने जसदेव की बहुत ज़्यादा पिटाई करी, क्योंकि वो मानो को चाहता था कि वो वहां पर आए। सूबे सिंह ने मानो को अपने दफ्तर बुलाया था। वह उसके साथ गलम का, गलत काम करना चाहता था। उसे असगर ठेकेदार को मानो को बुलाने के लिए कहा। जब असगर ठेकेदार ने यह बात मानो तथा सुखिया को कही तो सुखिया क्रोधित हो उठा। स्थिति भाप कर जसदेव ने फैसला किया कि वह मानो के स्थान पर सूबे सिंह के पास जाएगा। जब सूबे सिंह ने देखा कि मानो नहीं आई तो उसके स्थान पर जसदेव आया है तो वह बिफर पड़ा। मानो का सारा गुस्सा उसने जसदेव पर निकाल दिया। उसने जसदेव को बहुत बुरी तरह मारा, तो क्योंकि वो मानो का आने का इंतजार कर रहा था और जसदेव को देख के वो बहुत ज्यादा क्रोधित हो गया था। जसदेव ने मानो के हाथ का खाना क्यों नहीं खाया? मानो अब जब पिट गया था जसदेव तो उसकी मरहम पट्टी करने के लिए ये दोनों उसे अपने घर ले आए थे, सुखिया और जसदेव, जो उसकी छोटी सी झोपड़ी थी वहां ले आए थे। मरहम पट्टी करी और मानो बहुत भाई उसके चक्कर में उसने मार खाई थी जसदेव ने, तो बहुत ही कृतज्ञता प्रकट करते हुए खाना लेकर आई। लेकिन जसदेव ब्राह्मण था और मानो जो है वो दलित थी, इसलिए उसके हाथ का खाना नहीं खाया। और दूसरा, जसदेव को कहीं ना कहीं दिल में ये भी लग रहा था कि मानो के कारण मैंने इतनी मारपीट मार खाई है, ये भी एक कारण था। तो क्या है, जसदेव ने मानो का खाना इसलिए नहीं खाया क्योंकि मानो दलित समाज से आती थी, वहीं जसदेव उच्च उच्च जाति यानी बामन था, बामन मतलब ब्राह्मण था। साथ ही उसे यह भी लग रहा था कि उसे बचाने के प्रयास में ही उसने मार खाई है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लोगों को क्यों लग रहा था कि किसी ने जानबूझकर मानो की ईंटें गिराकर रौंदी हैं? अब क्या था, जो ईंटें होती हैं वो शाम को बना के रख दी जाती हैं ताकि दूसरे दिन हल्की सूख जाए, तो सूखने के बाद उन्हें भट्टे में दिया जाए। लेकिन वहां पर सारी ईंटें सारी ईंटें एकदम चूर चूर करके तोड़ दी गई थी। तो इससे ये लग रहा था कि जानबूझ, क्योंकि भाई सूबे सिंह तो उससे गुस्सा था ही और उसने असगर सिंह असगर ठेकेदार से बोल दिया था कि इनको जैसे भी हो सके परेशान करो, तो ये भी एक परेशान करने का तरीका था कि उसको जो है उसके जितनी भी ईंटें, अब ईंटें टूट जाएंगी तो मजदूरी नहीं मिलेगी, उन लोगों की मेहनत बेकार जाएगी, तो ये भी एक तरीका उन लोगों को। तो और दूसरा, उसको बनाने के लिए जो जाली होती है, एक जाली दी जाती है, सांचा दिया जाता है जिससे ईंटें बनाए जाएं।
तो असगर ने वो साँचा भी ले लिया था उससे और वो हाथ से बना रही थी, उसने बहुत मेहनत करके बनाई थी और दूसरे दिन उसको देखा तो वो पूरी टूटी हुई ईंटें पड़ी थी। शाम को मानो कच्चे ईंटों की जालीदार दीवार बनाकर गई थी, परंतु जब उसे सुबह आकर उसे देखा तो वह टूटी फूटी पड़ी थी। देखने पर ऐसा लग रहा था जैसे किसी ने उसे बेदर्दी से रौंद डाला था। रात को कोई आंधी तूफान भी नहीं आया था जिसके कारण वे गिर गिर सकती हूँ, इसलिए लोगों को लग रहा था किसी ने जानबूझकर मानो की ईंटें रौंदी हैं। अब जब पूरी उसको अच्छे से करके जाएगी, अब कोई आंधी तूफान आएगा तभी तो वो ईंटें टूट सकती हैं, कुछ हो सकता है। जब रात में एकदम नॉर्मल था वेदर तो कैसे वो सब चीज़ें हो सकती हैं, इसीलिए सबने ये सोचा कि जान कर जो है ये तोड़ा गया है। मानो को क्यों लग रहा था किसी ने उसकी पक्की ईंटों के मकान को ही धराशायी कर दिया। अब क्या था, वो वहां रहते रहते ईंटें बनाते बनाते सपने देखने लगी थी कि उसका भी जो एक पक्का मकान होगा। पक्का मकान, इसकी मेहनत कर करके उन लोगों ने थोड़ा सा पैसा भी बचाया था, लेकिन जब उसकी ईंटें तोड़ दी गई तो उसे ऐसा लगा कि उसका घर तोड़ दिया गया है, उसके पक्के ईंटों का घर अभी कभी नहीं बन पाएगा, क्योंकि अब अगर वो लोग वहां परेशान करेंगे तो वो काम नहीं कर पाएगी, जब काम नहीं करेगी तो पैसे नहीं बचेंगे, पैसे नहीं बचेंगे तो मकान नहीं बनेगा। तो वो उसका एक सपना जो था पक्की ईंटों का मकान का, वो उसे टूटता हुआ दिखाई दिया था उन टूटी हुई ईंटों को देखकर। मानो ने अपनी पक्की ईंटों के मकान का सपना देखा था। उसे अपने सपने के बारे में पति सुखिया को भी बताया था। दोनों अपने इस सपने को साकार करने के लिए जी जान से जुटे थे। वे देर तक काम करते और सुबह भी जल्दी उठकर भट्टे पर चले जाते, परंतु जब ईंटों को रौंदा हुआ देखा तो उसे समझ आ चुका था कि अब उसके पीछे ए सूबे सिंह, मुंशी और यहाँ तक कि जसदेव भी पड़ गया है। अब जसदेव जिसने मानो की मदद की थी, वो असगर सिंह के बहकावे में आ जाने के कारण जो है उन अब जो है वो मानो और सुखिया के खिलाफ हो चुका था। तो उसने बोला कि जसदेव भी अब उसके खिलाफ हो चुका था, जो किसी भी हालत में उसे काम करने नहीं देगा। तो ये सब मिलकर उसको काम नहीं करने देना चाह रहे थे। वह कितनी भी मेहनत क्यों ना कर ले, उसका सपना पूरा नहीं हो सकता। इसलिए उन टूटी हुई ईंटों को देखकर उसे लगा जैसे किसी ने उसकी पक्की ईंटों के मकान को ही धराशाही कर दिया है। नेक्स्ट है, चल ये लोग मारा घर ना बाणे देंगे। सुखिया के इस कथन के आधार पर कहानी की मूल संवेदना स्पष्ट कीजिए। मूल संवेदना क्या है? अब क्या हुआ, वो लोग जी जान से कर रहे थे, सब कुछ कर रहे थे, सिर्फ एक मानो के सूबे सिंह के पास ना जाने, यानी कि मानो अपनी इज्जत के इज्जत की जिंदगी जीना चाहती थी, उसको बचाने के लिए वो सूबे सिंह के पास नहीं जाती। तो यहाँ पर उन लोगों को तरह तरह से परेशान किए जाने लगता है और ईंटें ताकि इसकी मेहनत से बनाई हुई ईंटें भी तोड़ देता है। तब आखिर में सुखिया बोलता है हाथ पकड़ के, अब यहाँ से चलो, ये लोग हमारा घर नहीं बनने देंगे।
तो यही एक इसकी मूल संवेदना थी कि इज्जत के कारण जो है वो अपनी मकान को नहीं बनते देखना चाहते, मतलब नहीं देख पाएंगे। ये एक बहुत बड़ी तकलीफ थी। जिस सपने को लेकर ये दोनों जी रहे थे वो उन ईंटों के साथ वो सपना टूट गया और वहीं से इनका फिर से एक नया, मतलब जो पहले खा के तलाश में khanabadosh बन के यहाँ आए थे काम करने, अब यहाँ का काम छोड़कर फिर दूसरी जगह काम की तलाश में चल देते हैं। तो क्या दिया है, इस कथन से सुखिया तथा मानो जैसे लोगों की शोषण भरी जिंदगी का पता चलता है। पूंजीपति वर्ग उन्हें पैसे के जोर पर अपने हाथों की कठपुतलियां बनाकर रखना चाहता है। सूबे सिंह जैसे लोग सुखिया तथा मानो जैसे लोगों को चैन से जीने नहीं देते हैं। एक मजदूर के पास यह अधिकार नहीं होता कि वह अपने अनुसार जीवन जी सके। वे इनके हाथों सदैव से प्रताड़ित होते आ रहे हैं। इन्हें या तो पूंजीपतियों का नाजायज मांगों के आगे घुटने टेक, टेकने पड़ते हैं या फिर khanabadosh के समान एक स्थान से दूसरे स्थानों पर भटकना पड़ता है। सुखिया का कथन मजदूरों की इसी संवेदना को प्रकट करता है। तो ये खाली सुखिया का दर्द नहीं था, ये लगभग सभी मजदूरों का दर्द होता है, क्योंकि उन लोगों पर हर तरह का शोषण किया जाता है और इस शोषण से बचने के लिए उनको बार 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 अपना काम बदलना पड़ता है। तो इसीलिए इसको khanabadosh इस चैप्टर का नाम इसलिए रखा गया है। यहाँ पर सिर्फ एक मजदूर के बारे में बताया गया, लेकिन ये सभी मजदूरों की कहानी है। किसी भी किसी तरीके से उन लोगों का शोषण होता रहता है, तो वो अपना काम छोड़ते हैं, दूसरी जगह जाते हैं, तो वो khanabadosh जिंदगी इसी कारण से उनकी चलती रहती, काम के जरिए इधर से उधर भटकते रहते हैं। khanabadosh कहानी में आज के समय की किन समस्याओं को रेखांकित किया गया है, इन समस्याओं के प्रति कहानीकार के दृष्टिकोण को स्पष्ट कीजिए। तो क्या है, कहानीकार ने हमारे सामने क्या रखा है, इस कहानी के माध्यम से क्या निकाल के रखा है, हमें ये बताना है। तो क्या है, khanabadosh कहानी में कहानीकार ने समाज में व्याप्त कई समस्याओं को दिखाया है। किसानों का जीविका चलाने के लिए गांवों से पलायन। अब किसान खेत में काम करते हैं, लेकिन उनकी जीवन को पूरा उतना नहीं मिल पाता कि वो अपना जीवन यापन कर सकें, तो इसलिए उन्हें अपनी जीविका कमाने के लिए गांवों से शहरों की तरफ पलायन करना पड़ता है, आना पड़ता है काम की तलाश में। फिर मजदूरों का शोषण तथा नरकीय जीवन, वहां पर मजदूरों का शोषण होता है, कार्य से हो, इज्जत के चलते हो, किसी भी तरीके से हो, या उनका जीवन इतना नरक, जैसे वहां बताया छोटे छोटे घरों में रहते हैं, वहां सांप बिच्छू का डर रहता है, बारिश हो जाए तब तो एकदम नरक है वो जिंदगी, तो वो जी, जीवन जो है वो बहुत ही नरक के समान रहता है उनका। जात पात की समस्या, अब जैसे यहाँ पर बताया था जसदेव और मानव के बीच, तो ये एक छोटी सी चीज हमारे सामने रखी थी, लेकिन ये बहुत ही बड़ी रूप में भी मजदूरों के बीच में आती है। स्त्रियों का शोषण ये तो बहुत ही ज्यादा होता है, वहां पर ठेकेदार हों, भट्टे, कोई भी मालक हो, कुछ भी हो, स्त्रियों का शोषण बहुत ज्यादा तौर पर होता है और ये सच्चाई है। तो ये सभी समस्याएं कहानीकार ने इस कहानी के माध्यम से वर्तमान समय में मजदूरों के साथ जो हो रहा है वो रखा है हमारे सामने।
सुखिया ने जिन समस्याओं के कारण गांव छोड़ा वही समस्या शहर के भट्टे पर उसे झेलनी पड़ी। ये मूलतः वह समस्या क्या थी? अब क्या था? जीविका के कारण, उसे जीविका के कारण अपना गांव छोड़कर शहर आना पड़ा था। यहाँ जीविका अच्छी कमा रही थी, लेकिन जो उसके साथ शुरू हुआ उससे जीविका का नष्ट, उसका खत्म होना, जिंदगी मुश्किल होती जा रही थी, तो वही जीवन उसको यहाँ से फिर से मुश्किल तरीके से शुरू होता दिखाई दे रहा था। रोजगार की समस्या को लेकर सुखिया ने गांव छोड़ा, परंतु शहर में भट्टे पर आकर भी उसकी आमदनी अच्छी नहीं थी। वे दिहाड़ी मजदूर थे। दिहाड़ी मजदूर का मतलब होता है जितना आप दिन में काम करेंगे उतना आपको पैसा मिलेगा। बेहतर जीवन को दूर अपना गुजारा भी सुखिया और मानो किसी तरह कर पाते थे। अंत में मजबूर होकर उन्हें भट्टे की मजदूरी भी छोड़नी पड़ी। फिर फिर से रोजगार की समस्या उनके सामने थी। बाद में क्या हुआ, उनके सामने जो समस्याएं बढ़ी तो उन्हें भट्टे की नौकरी छोड़नी पड़ी और फिर से रोजगार की समस्या उनके सामने आ गई। जब गांव से चले थे तब भी रोजगार की समस्या थी और भट्टे पे काम करने के बाद फिर उनके पास वही समस्या थी। स्किल इंडिया जैसा कार्यक्रम होता तो क्या तब भी सुखिया और माना मानो को khanabadosh जीवन व्यतीत करना पड़ता? अब स्किल इंडिया जो प्रोग्राम है उसके तहत अगर कोई कार्य होता तो क्या उनको भी ऐसा जीवन व्यतीत करना पड़ता? यहाँ पर कारण ये था। स्किल इंडिया में क्या होता है, हम अपनी स्किल को डेवलप करते हैं, मतलब सरकार द्वारा स्किल अलग डेवलप कर, तो अगर ऐसा कार्यक्रम होता तो भी उनको तक, तकलीफ होती। तो यही दिया है, स्किल इंडिया जैसा कार्यक्रम होता तो सुखिया मानव को खानों बदोश जिंदगी व्यतीत नहीं करनी पड़ती, क्योंकि उनके पास अच्छी स्किल होती तो वो अपना सामान बहुत अच्छी तरह बनाते और बेचते। सरकारी योजना का लाभ उठाकर नए कामों को सीख सीख सकते थे और अपना कौशल विकसित कर सकते थे। इसके बाद वे कोई रोजगार ढूंढ सकते थे या दोनों मिलकर अपना व्यवसाय खोल सकते थे। यानी कि अगर स्किल इंडिया प्रोग्राम में कर लेते तो अपना अपना प्रोग्राम, अपना कोई मिलके कार्यक्रम शुरू करते, कोई भी चीज बनाते और उसको अच्छी तादाद में बेचते, उससे उनको अच्छे पैसे मिलते, तो कम से कम ये khanabadosh जिंदगी से वो लोग बच जाते। क्या दिया है, अब यहाँ पर आपके सामने कुछ वक्तव्य दिए गए हैं, उन वक्तव्यों का मतलब आपको स्पष्ट करना है, ये कैसे घटित हुए, क्या हुआ और इनमें क्या भाव निकल कर आ रहा है, ये चीज बतानी है। तो पहला क्या है, अपने देश की सूखी रोटी भी परदेश के पकवानों से अच्छी होती है। तो यहाँ पर क्या दिया है, जहां हम अपने हम अपने देश में रह रहे हैं, मतलब अपनी जगह पे जहां रह रहे हैं वहां पे सूखी रोटी मिलती है, मगर इज्जत के साथ, अपनेपन के साथ मिलती है। मगर परदेश में तो हमें कोई नहीं जानता, वहां आप लाख पकवान कमा लीजिए, सब कुछ कर लीजिए, लेकिन वो इज्जत और वो प्यार, वो अपनापन हमें वहां पर नहीं मिल पाता है। तो क्या दिया है, मनुष्य जहां पैदा हुआ होता है वही उसका देश है। वहां पर यदि उसे पकवान के स्थान पर साधारण खाना भी मिले तो वह अच्छा होता है। इसका अर्थ यह है कि जहां मनुष्य बचपन से रहता आया है वहां पर जीने के लिए उसे दूसरों की शर्तों पर नहीं चलना पड़ता। वहां पर वह मान सम्मान से जीता है। दूसरे स्थान पर उसे दूसरे मनुष्यों की बनाई शर्तों पर जीना पड़ता है। ऐसे में उसका मान सम्मान जाता रहता है। तो जब हम दूसरी जगह जाते हैं, कहीं भी अपनी जगह छोड़ के, तो दूसरों के जगह हम काम करने जा रहे हैं तो वहां के उनके नियम कायदे मानने पड़ते हैं, और जो हमारे लिए मान सम्मान की बात नहीं रह जाती, क्योंकि हम अपनी शर्तों से जीते चले आ रहे हैं। नेक्स्ट वक्तव्य है, जते ढेर के नोट लगे घट बाणवे में, गांठ में नहीं पैसा चले हाथी खरीदने। तो अब ये क्या था, यहाँ पर मानो सपना देख रही थी अपना परिवार, अपना घर बनाने का, और यहाँ पर क्या था, वो लोग तो दिन भर कमाते थे और फिर खा लेते थे। तो यहाँ पर वही था कि खाना खाने को पूरा दिन पैसा नहीं था और जो है वो घर बनाने, पक्का घर बनाने की सोच रही थी। क्या था, सुखिया मानो से कहता है घर बनाना आसान काम नहीं है, इसके लिए बहुत सारे नोटों की आवश्यकता होती है। इस समय हमारे पास इतने पैसे नहीं हैं, हम मेहनत मजदूरी करने वाले पक्के घरों का सपना देख सकते हैं, उसे पूरा करने की ताकत हमारे पास नहीं है। कि वो भाई डेली कमा रहे हैं, डेली खा रहे हैं, अब उसके लिए पक्का घर बनाने लेने के पैसे भी बहुत चाहिए। तो वही कहा, मजदूरी डेली रोज कमाने वालों के लिए पक्का घर बनाने की सोचना भी बहुत मुश्किल होता है। नेक्स्ट जो आपके पास वक्तव्य आ रहा है, उसे एक घर चाहिए था पक्की ईंटों का, जहां वह अपनी गृहस्थी और परिवार के सपने देखती। मानो और सुखिया ने जो सपना देखा था अपने घर बनाने का, तो जब उसकी ईंटें टूट जाती हैं तभी लेखक ने ये लिखा है कि उसे एक पक्का घर चाहिए, लेकिन यहाँ पर उसका सब कुछ निस्ते नाबूद हो चुका था। क्या है, मानो तथा सुखिया मजदूर थे, वे ठेके द्वारा, ठेकेदार द्वारा दी गई झुग्गियों में रहते थे। मानो के मन में अपना घर बनाने का सपना जन्म लेने लगा था। वह अपने लिए एक पक्का घर चाहती थी, अपने घर में वह अपनी गृहस्थी को आगे बढ़ाना चाहती थी तथा अपने बच्चों के लिए छत चाहती थी। तो उसका जो सपना था वो जब टूट गया था तब कहानीकार ने ये चीज़ लिखी थी कि मतलब जब यहाँ पे इनको अपना काम छोड़कर जाने लगा तो वो क्या सपना देख रही थी, कैसे सपना देख रही थी, सिर्फ वही हमारे सामने उन्होंने ये रखा था।
तो क्या है, khanabadosh कहानी ओम प्रकाश वाल्मीकि ने लिखा है। इस कहानी में कहानीकार ने मजदूरी करके किस तरह गुजर बसर कर रहे मजदूर वर्ग के शोषण और यातना को वो चित्रित किया है। साथ ही उच्च जाति और नीच जाति के बीच की गहरी खाई को भी दिखाया है। वाल्मीकि ने इस पाठ में मजदूरों के ऊपर हो रहे शोषण को दर्शाया है।
तो किस तरीके से मजदूरों के ऊपर शोषण भी होता है, उनके साथ अत्याचार होते हैं, उनको तरी तरीके से यातनाएं दी जाती हैं, ये सब दिखाया है। लेकिन साथ ही एक छोटी सी चीज़ और भी दिखाई है जो बहुत ही बड़ा मुद्दा है, वो है उच्च जाति और निम्न जाति के बीच के मध्य के फ़र्क को भी यहाँ पर इस कहानी में एक जगह दर्शाया गया है। तो वाल्मीकि जी ने बहुत ही बारीकी से इस कहानी को लिखकर समाज की कई बड़ी समस्याओं को हमारे सामने रखा है। अब यहाँ से कहानी शुरू होती है। सुकिया और मानो असगर ठेकेदार के साथ तरक्की की आस लेकर गांव छोड़कर ईंट के भट्टे पर काम करने आए थे। तो अब ध्यान देखिए, हस्बैंड वाइफ हैं सुकिया और मानो, दोनों ही असगर जो है ठेकेदार है उसके साथ यहाँ पर आए थे कि यहाँ पर हम तरक्की करेंगे और अपना घर बनाएंगे, सब करेंगे, तरह तरह के सपने लेकर यहाँ पर आए थे ईंट के भट्टे पर काम करने, जहाँ पे ईंटें बनाई जाती हैं वहाँ पर काम करने के लिए। भट्टे पर मोरी का काम सबसे खतरनाक था। तो जहाँ भट्टा, जहाँ आग जलती है, जहाँ होता है ना, वो काम सबसे खतरनाक होता है। वहाँ ईंटें पकाने के लिए कोयला, बुरादा, लकड़ी और गन्ने की बाली को मोरियों के अंदर डालना होता है। छोटी सी असावधानी मौत का कारण बन सकती है। असगर ठेकेदार ने सुकिया और मानो के एक सप्ताह के काम से खुश होकर उन्हें सांचे पर ईंट पाथने का काम दे दिया। तो जो मोरी का काम होता है वहां पे क्या होता है ना, भट्टा होता है, ईंटें पकाए जाते हैं, आग जलाई जाती है, तो वहाँ उस मोरी के अंदर आग में सारा ईंधन डालना होता है कि वो आग बराबर जलती रहे। तो ज़रा सी असावधानी है वो आग खुद को भी पकड़ सकती है, तो बहुत ध्यान रखना पड़ता है। तो मानो और सुखिया जब आए शहर में भट्टे पर काम करने के लिए, तो एक हफ्ते के काम में ही जो है ठेकेदार बहुत खुश हो गया और उन्होंने उसे ईंटें पाथने का काम, जहाँ पर कच्ची ईंट से सांचे से ईंटें पाते जाते थे, वो काम दे दिया। दोनों खुशी खुशी वहां पर करने लगे। भट्टे पर दिन तो गहमा गहमी वाला होता, लेकिन रात होते होते भट्टा अंधेरे की गोद में समा जाता था। मानो भट्टे के माहौल में तालमेल नहीं बिठा पाई थी, इसलिए खाना बनाते समय चूल्हे से आती चिटपिट की आवाज़ों में उसे अपने मन की दुश्चिंताओं और आशंकाओं की आवाज़ें सुनाई देती थी। अब क्या होता था, भट्टे पे पूरा दिन काम होता था, हर जगह काम हो रहा था, तो सभी जगह चहल पहल, शोर शराबा सब कुछ होता था। लेकिन रात होते होते अंधेरा हो गया, सन्नाटा हो गया सब जगह, तो मतलब अके, अकेलापन हो जाता था। तो मानो जो थी वो जो यहाँ गांव से यहाँ आई थी काम करने के लिए, यहाँ के माहौल से तालमेल नहीं बिठा पा रही थी। तो जब रात में चूल्हे पे खाना बनाती तो लकड़ी जलती, तो जो चिट पिट की आवाज़ आती, उस आवाज़ में उसे लगता कि ज़रूर कुछ आगे ऐसा घटना है या घट चुका है। वो सारी चिंताएं, बुरी चिंताएं उसको घेरे जो रहती थी, उस आग को देखकर वो उन चिंताओं के बारे में सोचती रहती कि कहीं आगे आने वाले समय में कुछ ऐसा ना घटे जो बहुत ही गलत हो। मानो के मन में शारीरिक शोषण का डर था।
उसे डर क्या था, क्या चीज़, उसके साथ कहीं शारीरिक शोषण ना हो, क्योंकि एक स्त्री है जिस जगह काम कर रही है वहाँ पति भी इतना पावरफुल नहीं है, वहाँ पे और भी लोग पावरफुल हैं, तो उसको इस चीज़ का डर बहुत लगा रहता था कि उसके साथ कुछ ऐसा ना घटित हो। बात ना मानने पर प्रतिकूल व्यवहार की घबराहट थी। यदि तरक्की करनी है तो शहर में ही रहना पड़ेगा। पहले महीने ही सुकिया ने कुछ रुपए बचा लिए थे, जिन्हें देखकर मानो भी खुश थी। उन दोनों ने ज्यादा पैसे कमाने के लिए अधिक काम करना शुरू कर दिया था। अब क्या होता है कि अगर मान लीजिए हमने ठेकेदार की बात नहीं मानी तो भी दिक्कत आएगी, तो इसलिए वो जो चिंताएं थी उसके मन में बनी हुई थी, उनको करते करते काम हुआ, काम कर रहे थे, पहला महीना बीता, सुकिया ने काम करते वो सब खर्च वर्च करते हुए उसके पास काफ़ी पैसे बच गए। तो ये देखकर बड़े खुश थे दोनों। और आगे जो है उन्होंने ये भी प्लान किया कि हम लोग और मेहनत करेंगे और हम और ज़्यादा पैसे कमाएंगे, दोनों लोग मिलके काम करेंगे, ज़्यादा पैसे कमाएंगे तो हमारी ज़िंदगी और बेहतर होगी। तो दोनों ने ये चीज़ डिसाइड कर ली। उनके साथ एक छोटी उम्र का लड़का जसदेव भी काम करता था। तो वो उन दोनों के साथ एक एक लड़का और था जिसका नाम था जसदेव, वो भी काम कर रहा था उस भट्टे पर। एक दिन भट्टे के मालिक मुख्तार सिंह की जगह उनका बेटा सूबे सिंह भट्टे पर आया। सूबे सिंह के भट्टे पर आने पर भट्टे का माहौल बदल गया। उसके सामने अजगर भी भीटी भीगी बिल्ली बन गया। तो अब भट्टे का जो मालिक था वो एक दिन नहीं आया, उसकी जगह उसका बेटा सूबे सिंह आया। और सूबे सिंह व्यवहार का ज़्यादा अच्छा नहीं था, चरित्र का अच्छा नहीं था, इसलिए जो है भट्टे का माहौल बदल गया, दुष्ट प्रवृत्ति का था। तो जो अजगर जो ठेके ठेकेदार था वहाँ का, वो जो अभी तक बड़े आराम से ठाट से सबके साथ काम करता था, वो सूबे सिंह को देखकर एकदम भीगी बिल्ली बन गया। उनके आगे हाथ जोड़ना, पैर पड़ना, ऐसी जैसी प्रतिक्रियाएं उसकी होने लगी थी। भट्टे पर काम करने वाली किसनी को सूबे सिंह ने अपने जाल में फंसा लिया। किसनी उसके साथ शहर भी कई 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 दिन के लिए चली जाती थी। उसका पति महेश मन मारकर रह जाता। अजगर ठेकेदार ने उसे शराब की लत लगा दी थी। किसनी की हालत हाल, हालात बदल गए थे। अब उसके पास ट्रांजिस्टर था तथा अच्छे अच्छे कपड़े आ गए थे। अब क्या, सूबे सिंह तो था ही भाई गलत नीयत का, तो उसने एक और मजदूर दंपत्ति था, हाँ, उसकी जो वाइफ थी उसको अपने चक्कर में फंसा लिया। उसका नाम था किसनी। तो किसनी को फंसा लिया, उसे अपने साथ ही रखने लगा सूबे सिंह। उसको अपने साथ शहर ले जाता, दो दो तीन दिन तक रखता। अब जब पत्नी नहीं रहती तो पति को बड़ा भाई देख के बुरा लगता कि उसकी पत्नी किसी और मर्द के साथ है। तो अस्कर जो ठेकेदार था उसने उस किसनी के हस्बैंड को जो है शराब की लत लगा दी। वो पूरा पूरा दिन शराब में ही धुस्त रहता, एक तो उसको दुखी था और ऊपर से शराब में ही वो पड़ा रहता था।
तो अब किसनी की भी हालत अगर देखें तो भाई एक मजदूर थी, वो पहले मेहनत करके कमा रही थी, अब तो मेहनत करती नहीं थी, पूरे पूरे टाइम सूबे सिंह के साथ रहती थी। तो अब क्या है, तब भी उसके पास बहुत, अब उसके पास अच्छे अच्छे कपड़े थे, उसके पास ट्रांजिस्टर, ट्रांजिस्टर मतलब बहुत एक स्टेटस सिंबल होता था। तो अब उसके पास महंगी महंगी सारी चीज़ें आने लगी थी, तो एक तरीके से उसका रहन सहन अब बदलने लगा था। अब उसको ये सारी चीज़ें कहाँ से प्राप्त हो रही थी, उसे तो सूबे सिंह से प्राप्त हो रही थी। भट्टे पर पकती लाल लाल ईंटों को देखकर मानो खुश थी। वह ज्यादा काम करके ज्यादा रुपए जोड़कर अपना एक पक्का मकान बनाने का सपना देखने लगी। तो अब क्या था, मानो काम अच्छे से कर रही थी, ईंटें पक रही थी, तो उसको भी सपने आ रहे थे कि अब हम जल्दी से ज़्यादा अच्छा अच्छा काम करेंगे और अच्छे से पैसे कमाएंगे और कमाकर जो है इकट्ठा करेंगे और अपना नया घर बनाएंगे। लेकिन इन्हीं सपनों के बीच कुछ गलत घटा। क्या? एक दिन किसनी की के अस्वस्थ होने पर सूबे सिंह ने ठेकेदार असगर के द्वारा मानो को अपने दफ्तर में बुलवाया। बुलावे की खबर सुनते ही मानो और सुखिया घबरा गए। वो सूबे सिंह की नीयत भाप गए थे। मानो इज्जत की जिंदगी जीना चाहती थी, वह किसनी बनना नहीं चाहती थी। फिर एक दिन क्या हुआ, किसनी जो है तबीयत नहीं ठीक थी। अब सूबे सिंह को तो स्त्री चाहिए थी, तो उसने मानो को बुलाया असगर से। अब जब उसको बुलाहट का पता चला तो वो डर गई। क्यों? क्योंकि वो किसनी जैसी हालत नहीं चाहती थी, वो अपनी इज्जत की जिंदगी चाहती थी। तो इसी से वो दोनों हस्बैंड वाइफ बहुत बुरी तरीके से घबरा गए। उनकी घबराहट देखकर जसदेव मानो के स्थान पर स्वयं सूबे सिंह से मिलने चला गया। सूबे सिंह ने जसदेव को अपशब्द कहे और लात घूंसों से पिटाई कर अधमरा सा कर दिया। उस दिन की घटना से सूबे सिंह से सभी सहम गए। अब रात में उसने मानो को बुलाया था, तो मानो को देख कर नहीं जाना चाहती थी, तो जो उसके साथ लड़का जो जसदेव रह रहा था वो चला गया असगर के साथ। अब असगर को देखकर सूबे सिंह बहुत गुस्से में आ गया, उसे गाली गलौज करी, खूब मारा मारा पीटा। अब उसकी ये हालत देखकर सभी बहुत ज़्यादा सहम गए थे कि सूबे सिंह बहुत ही दुष्ट व्यक्ति है। सुखिया और मानो ने उसे झोपड़ी, अब जब उसको खूब पीट दिया था तो जसदेव जो जसदेव को सुखिया और मानो अपनी झोपड़ी में ले आए। जसदेव के इस अपनेपन के कारण मानो उसके लिए रोटी बनाकर ले जाती है, लेकिन ब्राह्मण होने के कारण उसने मानो की बनाई रोटी नहीं खाई। असगर ठेकेदार जसवे जसदेव को सुखिया और मानो के चक्कर में ना पड़ने की सलाह देता है। जसदेव का व्यवहार मानो और सुखिया के प्रति बदलता चला जाता है। अब क्या है, मानो की वजह से जसदेव ने मार खाई थी, तो भाई उन सहानुभूति थी मानो और सुखिया को। तो अब क्या होते हैं भाई, मानो उसके लिए रोटी बनाकर लेके आता है, लेकिन जसदेव नहीं खाता। क्यों? जसदेव ब्राह्मण था, मानो और सुखिया जो है वो निम्न जाति के थे, तो उनकी बनाई खाने के नहीं खाते। फिर असगर ठेकेदार जसदेव को समझाता है कि तुम इन दोनों के चक्कर में नहीं पड़ो, तुम्हारा काम है भाई, अगर तुम सूबे सिंह से उलझोगे तो तुम्हारा काम चला जाएगा। तो जब असगर जो है जसदेव को समझा देता है तो क्या होता है, जसदेव सुखिया और मानो से दूर होने लगता है, उसके प्रति उन सब उसका व्यवहार बदल जाता है। सुखिया और मानो के प्रति जसदेव का व्यवहार बदलने लगता है। अब पहले जैसा मेल भाव उन लोगों में नहीं रह जाता है।
सूबे सिंह सुखिया और मानो से को तंग करने लगा। अब मानो गई नहीं थी तो अब तो उसको चिढ़ आ गई थी, हमने बुलाया आई नहीं, तो उसने क्या किया, अब सुखिया और मानो को तंग करने की ठान ली। कैसे तंग कर रहा था वो? उसने सुखिया से सांचा छीनकर जसदेव को दे दिया। सुखिया को मोटी के मोरी के काम पर लगा दिया था। मानो मानो डरने लगी थी, उसकी मजदूरी छोटी छोटी बातों पर कर, होने लगी थी। अब क्या था, जो सांचे का काम कर रहे थे ना, सुखिया सांचे का काम करता था, अब उसको वहां से हटाकर सबसे मुश्किल काम जो मोरी जहां पे भट्टी में सारा ईंधन डालने का काम होता था ना, वहां पर लगा दिया। सुखिया भी अब डरने लगी थी क्योंकि पता नहीं कहाँ पर क्या चीज़ हो जाए, क्योंकि पहले उसका पति बहुत डेंजर जगह पे काम कर रहा था, वो भी डर था। साथ में किस चीज़ को लेकर सूबे सिंह क्या रिएक्ट कर दे, वो भी चीज़ें थी। जसदेव भी मानो पर हुक्म चलाने लगा था। अब जसदेव का क्या हुआ था, जसदेव अलग हो गया था। अब मानो पे सब, जहाँ अभी तक जसदेव और मानो साथ साथ थे, जसदेव मानो सुखिया, अब जसदेव असगर और सूबे सिंह के साथ हो गया था और वो भी मानो पर हुक्म चला रहा था। एक दिन मानो ने कि ने पाथी ईंटों को सूखने के लिए आड़ी तिरछी जाली दीवारों के रूप में लगा दिया। वह अगले दिन सुबह जल्दी ही काम पर गई तो वहां पहुंचकर देखा कि पहले दिन की ईंटें टूटी पड़ी थी। वह दहाड़े मारकर रोने लगी। उसकी आवाज सुनकर सभी मजदूर इकट्ठा हो गए। आवाज सुनकर सुखिया भी वहां आया और टूटी ईंटें देखकर उसे कुछ समझ में नहीं आया। असगर ठेकेदार ने टूटी ईंटों की मजदूरी देने से साफ इनकार कर दिया। अब क्या हुआ, सुखिया को तो मोरी पे लगा दिया, लेकिन मानो तो वही ईंटें बनाने का काम कर रही थी। तो अब ईंटें बनाने के बाद उसको सूखने के लिए रखा जाता था। तो एक दिन जो है मानो ने ईंटें बनाई और उनको सूखने के लिए रख के छोड़ के चली गई। दूसरे दिन सुबह आई तो देखा कि किसी ने उसकी सारी ईंटें तोड़ दी थी। ये देखकर वो बहुत रोने लगती है। तो सभी वहाँ आ जाते हैं, सुखिया भी आ जाता है। तो सुखिया भी देखकर भाई बड़ा परेशान हो जाता है, क्यों क्योंकि उसने पूरा दिन, एक दिन जो सारी मेहनत करी थी ये वो सब टूट के ख़राब हो चुकी थी। और असगर ने उन टूटी ईंटों की मजदूरी देने से भी मना कर दिया कि भाई ये टूटी ईंटें तुमने बनाई, इसकी तो हम कोई मजदूरी नहीं देंगे। तो उसने मना कर दिया कि हम इसकी कोई भी मजदूरी नहीं देंगे। तो इस तरीके से उनका दिन पे दिन उस भट्टे पे काम करना अब मुश्किल होता जा रहा था। सुखिया और मानो बुरी तरह से टूट गए। अब उनको भाई के साथ तकलीफें, उनके साथ अब बुरे बुरे तरीके से उनको तकलीफें देनी जा, जानी शुरू हो चुकी थी। तो अब वो लोग कहाँ तक इस चीज़ का सामना करते, तो कहीं ना कहीं उन दोनों की हिम्मत अब टूटने लगी थी। दोनों वहां से अगले काम के लिए निकल पड़े। भट्टा उन्हें अपनी khanabadosh जिंदगी का एक पड़ाव लग रहा था। मानो को लग रहा था कि जसदेव उन्हें रोक लेगा। जसदेव ने चुप रहने से उसका विश्वास टूट गया। टूटे हुए सपनों के कांच उनकी आंखों में चुभने लगे थे। वे एक दिशाहीन यात्रा के लिए निकल पड़े। अब क्या उन लोगों ने ये सोच लिया कि अब यहाँ पर काम करने का कोई मतलब नहीं, क्योंकि हम काम करेंगे हमारे काम को कोई बिगाड़ देगा, मजदूरी नहीं मिलेगा, तरह तरह से अब इज्जत का खतरा भी दिन पे दिन बना हुआ है मानो के ऊपर, कब सूबे सिंह टूट पड़े नहीं पता। तो अब उन लोगों ने ये सोचा कि अब हमें यहाँ काम नहीं करना चाहिए, तो दोनों वहां से चल देते हैं। तो मानो को कहीं ना कहीं यकीन था कि शायद जसदेव उन्हें रोक लेगा, लेकिन जसदेव ने उन्हें नहीं रोका।
और यहाँ पर उनके जो सपने, अपना घर बनाने के सपने थे, वो सब टूट गए और अपनी निराश आंखों के साथ वो वहाँ से नए काम के लिए निकल पड़ते हैं। तो इस तरीके से उनकी khanabadosh ज़िंदगी का एक नया पड़ाव आने को हो जाता है। एक पड़ाव बीत गया भट्टे का और अब फिर वो दूसरे पड़ाव की तरफ चल देते हैं। तो इस तरीके से मजदूरों की ज़िंदगी के ऊपर कैसे तरह तरह के उनको परेशान किया जाता है, कैसे से उनको अपनी ज़िंदगी बितानी पड़ती है, इसका एक छोटी सी झलक इस पाठ के माध्यम से हमारे सामने वाल्मीकि जी ने रखी। चलिए अब इसी पाठ के हम कुछ क्वेश्चन आंसर्स को देखते हैं। पहला प्रश्न है, असगर ठेकेदार के साथ जसदेव को आता देखकर सूबे सिंह क्यों बिफर पड़ा और जसदेव को मारने का क्या कारण था? अब असगर जो ठेकेदार था वो क्या कहते हैं, उसके साथ जसदेव आया था। सूबे सिंह ने तो मानो को बुलाया था, लेकिन उसके साथ कौन चला आता है असगर के साथ? सूबे सिंह, वो जसदेव चला आता है। इसको देखकर सूबे सिंह बहुत बिफर जाता है, उसको बहुत गुस्सा, और जसदेव को वो बहुत मारता है। तो क्या कारण था उसको ऐसे मारा था? तो क्या सूबे सिंह ने मानो को अपने दफ्तर पर बुलाया था, वह उसके साथ गलत काम करना चाहता था। उसने असगर ठेकेदार को मानो को बुलाने के लिए कहा। जब असगर ठेकेदार ने यह बात मानो तथा सुखिया को कही तो सुखिया क्रोधित हो उठा। स्थिति भांपकर जसदेव ने फैसला किया कि वह मानो के स्थान पर सूबे सिंह के पास जाएगा। जब सूबे सिंह ने देखा कि मानो नहीं आई तो उसके स्थान पर जसदेव आया है तो वह बिफर पड़ा। मानो का सारा गुस्सा उसने जसदेव पर निकाल दिया। उसने जसदेव को बहुत बुरी तरह पीटा। तो वह मानो के साथ गलत कार्य करना चाहता था। तो ये इस चीज़ से जो है ना मानो तैयार था ना सुखिया तैयार था। सुखिया तो बहुत गुस्सा हो गया था। तो स्थिति को भांपकर जसदेव चला गया था मानो की जगह, और मानो को ना पाकर सूबे सिंह इतना गुस्सा हो गया कि उसने जसदेव को बहुत मारा था। प्रश्न संख्या दो है, जसदेव ने मानो के हाथ का खाना क्यों नहीं खाया? अब जस जसदेव को इतना जब मार पड़ी थी तो मानो सहानुभूति के रूप में उसके लिए खाना लेकर आई थी, तो क्यों जसदेव ने नहीं खाया था? तो ना खाने का कारण क्या था? क्योंकि जसदेव एक ब्राह्मण जाति का व्यक्ति था और सुखिया और मानो निम्न जाति के थे, तो उनके हाथ का छुआ खाना खाना भी ब्राह्मण समाज में वर्जित होता है, इसलिए जसदेव ने वो खाना नहीं खाया था। तो क्या था, जसदेव ने मानो का खाना इसलिए नहीं खाया क्योंकि वह मानो दलित समाज से आती थी, ये वही जसदेव उच्च जाति यानी ब्राह्मण था। साथ ही उसे यह भी लग रहा था कि उसे बचाने के प्रयास में ही उसने मार खाई है, तो उसको तब चोट भी लगी थी तो वो मानो के चक्कर में थी, एक गुस्सा ये भी था और साथ ही जाति का जो डिफरेंस था वो भी था। इसी वजह से मानो के द्वारा लाया गया खाना जसदेव ने नहीं खाया था।
प्रश्न संख्या तीन है, लोगों को क्यों लग रहा था कि किसी ने जानबूझकर मानो की ईंटों को गिराकर रौंदा है? अब वहां जो एक दिन आ, मानो ईंटें बनाकर रख के गई थी, दूसरे दिन आती है तो सारी ईंटें टूटी फूटी इधर उधर बिखरी पड़ी थी। तो सबको क्यों लग रहा था कि किसी ने वो ईंटें तोड़ी थी? क्योंकि भाई रात में ना कोई तूफान आया ना कुछ आया, तो वो ईंटें जो इसी तरीके से लिखी थी वो कैसे गिर जाएंगी, कैसे टूट जाएंगी। तो इसी वजह से लग रहा था कि जानबूझकर किसी ने उसे तोड़ा था। तो यहाँ क्या था, शाम को मानो कच्ची ईंटों की जालीदार दीवार बनाकर गई थी, परंतु जब उसने सुबह आकर देखा तो वह टूटी फूटी पड़ी थी। देखने पर ऐसा लग रहा था किसी ने उन्हें बेदर्दी से रौंद डाला है। रात में कोई आंधी तूफान भी नहीं आया था जिसके कारण वे गिर सकती हूँ, इसलिए लोगों को लग रहा था कि किसी ने जानबूझकर मानो की ईंटों को गिराकर रौंदा है। भाई ईंटें अपने आप तो गिरेंगी नहीं, तो और ऊपर से उसमें उसको रौंदने का भी था, तो अगर भाई आंधी तूफान आए तो लगे कि हाँ भाई गिर गया, ऐसा तो कुछ भी नहीं हुआ था। तो वहां पर ऐसा देखकर लग रहा था कि सिर्फ गिरी नहीं है, उनको तोड़ा भी गया है, तो किसी ने जानबूझकर ये कार्य किया है। प्रश्न संख्या चार है, सुखिया ने जिन समस्याओं के कारण गांव छोड़ा वही समस्या शहर में भट्टे पर उसे झेलनी पड़ी। मूलतः वह समस्या क्या थी? तो जो समस्याएं उसे गांव में थी इसके कारण वो शहर आया। शहर में जब भट्टे पर काम किया तो उसको फिर से वही समस्याएं झेलनी पड़ी। तो वो समस्याएं थी क्या, आपको ये बतानी। तो क्या था, रोजगार की समस्या को लेकर सुखिया ने गांव छोड़ा था, परंतु शहर में भट्टे पर आकर भी उसकी आमदनी अच्छी नहीं थी। वे दिहाड़ी मजदूर थे, बेहतर जीवन तो दूर अपना गुजारा भी सुखिया और मानो किसी तरह कर पाते थे। अंत में मजबूर होकर उन्हें भट्टे की मजदूरी को भी छोड़नी पड़ी। फिर से रोजगार की समस्या उनके सामने थी। तो मेन जो समस्या थी वो थी रोजगार की समस्या। उन्हें गांव में रोजगार अच्छा नहीं मिल रहा था, इस कारण वो शहर आए थे। और शहर में भी जो काम कर रहे थे उसमें उनका गुजर बसर भी अच्छे से नहीं हो पा रहा था, खाना पीना भी ठीक से नहीं हो पा रहा था, ना कुछ बच पा रहा था, मतलब उनकी कंडीशन जैसी थी और बदतर होती चली जा रही थी। और अंत में जो समस्याएं पैदा होती हैं तो उसके कारण उन्हें वो भट्टा भी छोड़ना पड़ता है और आगे जाकर काम करना पड़ता है। तो जो बेरोजगारी की समस्या गांव से थी, अंत में फिर से वही समस्या भट्टे की नौकरी छोड़ने के बाद उनके पास फिर से आ जाती है। तो समस्या वही रहती है बेरोजगारी की। तो यहाँ पर ये चैप्टर हमने पूरा खत्म किया, हमने इसके सार को समझा, कुछ क्वेश्चन आंसर देखे। I hope आपका ये चैप्टर बहुत अच्छे से रिवाइज हो गया होगा। लेकिन इस चैप्टर का डिटेल एक्सप्लेनेशन और NCERT Solutions हम पहले भी करा चुके हैं, तो उन्हें ज़रूर देख लीजिएगा। अब ये जो वन शॉट रिवीजन करा रहे हैं ये सिर्फ आपके लिए हिंदी में अवेलेबल नहीं है, आपके लिए ये सभी सब्जेक्ट्स में अवेलेबल है।
तो हिंदी का अगर कोई टेस्ट होता है तो आप इसे इन वीडियोस को देख सकते हैं, और अगर कोई और सब्जेक्ट होता है तो भी देख सकते हैं। तो आप देखेंगे कैसे, तो उसके लिए आपको आना होगा हमारे चैनल magnetsbrain.com पे। जब आप यहाँ पर आएंगे तो आप यहाँ पर देखेंगे कि यहाँ पर वन शॉट रिवीजन दिया हुआ है। इसको आप क्लिक करेंगे, क्लिक करते ही आपके सामने वो सभी क्लासेस आ जाएंगी जिनमें वन शॉट रिवीजन अवेलेबल है। सेवन टू ट्वेल्थ सारी क्लासेस हैं। तो आप ये क्लास 11th में यहाँ पे वॉच नाउ पे क्लिक करेंगे। क्लिक करते ही आपके सामने जो है पूरी class 11th की प्लेलिस्ट आ जाएंगी, वो सभी सब्जेक्ट्स आ जाएंगे जिनमें आपके पास जो है full chapter one shot revision available है। तो जिस भी आपके सब्जेक्ट का जो भी एग्जाम हो रहा हो, टेस्ट हो रहा हो, बस आपको क्या करना है, वो सब्जेक्ट को क्लिक करना है। क्लिक करते ही आपके सामने सारे चैप्टर्स आ जाएंगे, उन्हें क्लिक करिए और जो जो चैप्टर आपके एग्जाम या टेस्ट में आ रहे हैं उन्हें क्लिक करते जाइए, वीडियो देखते जाइए और फटाफट रिवीजन करते जाइए। लेकिन साथ ही हमारे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना बिल्कुल नहीं भूलिएगा। Thank you for watching, bye bye.